दोस्तों, आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम BA PROGRAMME का कंप्लीट SYLLABUS देखने वाले हैं। ये हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों स्टूडेंट्स के लिए होगा, ताकि आपको बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम ना हो। और मैं आपके लिए मैंने बहुत मेहनत करके हिंदी मीडियम का SYLLABUS, इंग्लिश का SYLLABUS और आपको कौन सी बुक पढ़ाई जाएगी कॉलेज में, कौन सी बुक आपको पढ़नी है SYLLABUS के हिसाब से, टोटल पूरा आपको इस वीडियो में सब कुछ कंटेंट मिलने वाला है। और ये वीडियो जो है आपका DU का जो SYLLABUS होता है रेगुलर स्टूडेंट्स का, SOL का, NCWEB का, वो सबका इसमें होने वाला है और उन सबके लिए जो BOOKS पढ़ाई जानी है वो सब आपको मैं बताने वाला हूँ। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम को वेस्ट करे हुए। और अगर आपका कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो, आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, यूजर नेम आपके सामने है। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। जैसा कि आपको पता होगा BA PROGRAMME में हम चार सब्जेक्ट पढ़ते हैं, जिसमें से दो हमारे सब्जेक्ट जो होते हैं वो डिसिप्लिन होते हैं और तीसरा सब्जेक्ट जो होता है वो आपका AECC का होता है और चौथा सब्जेक्ट आपका MIL का होता है, आपका MIL का होता है, जिसे हम मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज कहते हैं। तो इन चारों सब्जेक्ट का SYLLABUS आपको कंप्लीट मैं बताने वाला हूँ। और एक चीज़ और बता दूं, ये जो आपका SYLLABUS मैं आज बताऊंगा ये फर्स्ट ईयर में आप जाने वाले हो और आप फर्स्ट सेमेस्टर में जाओगे। मैंने आपको बताया था BA PROGRAMME में छह सेमेस्टर होते हैं, तो हर सेमेस्टर में मैं आपको आपका SYLLABUS बताता रहूंगा। जैसे कि आप अब जब नेक्स्ट सेमेस्टर जब जाओगे, फर्स्ट पूरा हो जाएगा सेकंड में, तब आपको उसका SYLLABUS बताऊंगा, क्योंकि अभी आपको जो ज़रूरत है वो फर्स्ट सेमेस्टर के SYLLABUS की है जब आप जाओगे कॉलेज में, क्योंकि आपको पहला सेमेस्टर जानना ज़रूरी है बजाय कि तीसरा, चौथा और पांचवा जानने के, जो कि अभी आपको पढ़ना ही नहीं है। तो आपको जाते ही पहले सेमेस्टर में अभी जाना है, जो जो BOOKS पढ़ाई जानी है आपको, जो BOOKS आपको लेनी चाहिए वो आपको बताऊंगा और आपका complete syllabus A to Z, ताकि आपको पता चल जाए कि अब आप बीए में जाकर क्या पढ़ने वाले हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे जो हमारा सब्जेक्ट है वो है पॉलिटिकल साइंस। तो ये पॉलिटिकल साइंस डिसिप्लिन सब्जेक्ट है, मैंने आपको बताया था कॉम्बिनेशन होते हैं आपके पॉलिटिकल साइंस प्लस हिस्ट्री का, pol science plus Hindi, pol science plus economics. तो आज जो सबसे पहले हम सब्जेक्ट देखेंगे वो है पॉलिटिकल साइंस, और इसमें जो आपके सब्जेक्ट का नाम होगा वो होगा इंट्रोडक्शन टू पॉलिटिकल थ्योरी। ठीक है, आपका पेपर भी इसी नाम से आएगा, इंट्रोडक्शन टू पॉलिटिकल थ्योरी, और इसको हम हिंदी में कहते हैं राजनीतिक सिद्धांत एक परिचय। अगर जिस बच्चे ने पॉलिटिकल साइंस पहले से पढ़ी है तो उसको पता होगा कि इलेवेंथ क्लास में भी ये सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है। तो आपका सब्जेक्ट का नाम है इंट्रोडक्शन टू पॉलिटिकल थ्योरी। आइए अब जो है SYLLABUS देख लेते हैं। तो आपकी हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए दो यूनिट होती हैं इसमें, ठीक है, दो यूनिट्स रहने वाली हैं, जिसमें से आपको राजनीतिक सिद्धांत और उसकी प्रासंगिकता पढ़ाई जाएगी और आपको स्वतंत्रता के बारे में पढ़ाया जाएगा, समानता, न्याय और अधिकार, ये सब पढ़ना है। और इंग्लिश मीडियम में बात करें तो what is political theory and what is its relevance, और आपका liberty, equality, justice and rights आपको पढ़ाए जाएंगे, और आपकी डिबेट्स होंगी। ठीक है, डिबेट्स होंगी जिसमें से दो डिबेट आपकी दी गई है इसमें आपको डिबेट्स मतलब आपको जो है पढ़ाई जाएगी। एक है protective discrimination and principles of fairness, और दूसरी डिबेट है the public versus private debate, feminist perspective, censorship and its limits. तो ये आपको पढ़ाया जाएगा। ये आपका आपका कुल SYLLABUS रहने वाला है पॉलिटिकल साइंस का BA PROGRAMME के अंदर। अब देखते हैं कौन कौन सी बुक है जो आपको बताई गई है। तो पॉलिटिकल थ्योरी की जो बुक है उसमें सबसे ज़्यादा जो चलती है वो है आपकी भार्गव आचार्य की बुक है, ठीक है, जिसका टाइटल है राजनीतिक सिद्धांत एक परिचय, ठीक है। भार्गव आचार्य की ये बुक है और काफ़ी फेमस है, हमें भी यही पढ़ाई गई थी। और मैं आपको बता दूं, मैं हिंदू कॉलेज का सेकेंड ईयर का एक विद्यार्थी हूँ। और दूसरी बुक है ओपी गौबा, ये राइटर का नाम है और बुक का टाइटल है मतलब आ, मतलब पॉलिटिकल थ्योरी के नाम से ही होगा ओबी जो ओपी गौबा, ये भी काफ़ी फेमस है। और एक बुक है एंड्रयू हेवुड, ये भी पॉलिटिकल थ्योरी के लिए काफ़ी फेमस बुक है। तो आप इन तीनों में से कोई भी बुक पढ़ सकते हैं। और बात की जाए जो एसओएल के स्टूडेंट्स हैं उनको डीयू की तरफ से ही एसओएल की जो बुक है वो प्रोवाइड करवाई जाती है। तो आपको अगर आप चाहो, अगर ज़्यादा अच्छा डीप पढ़ना चाहते हो तो आप कोई और राइटर की बुक ले सकते हैं जो मैंने आपको बताया है। अगर आप एसओएल के स्टूडेंट हैं तो आपको एसओएल से भी आपकी बुकें मिलेंगी, तो और उसमें भी सब कुछ होगा। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा SYLLABUS क्या है और BOOKS क्या है। आगे हम देखेंगे हिस्ट्री का SYLLABUS देखते हैं और आपकी हिस्ट्री की क्या क्या बुक पढ़ाई जाएंगी आपको। तो जो BA PROGRAMME में हिस्ट्री है उसमें जो सब्जेक्ट का नाम है वो है history of India from earliest times up to 300 common era, ठीक है। और इसको हिंदी में कहेंगे आरंभिक काल से तीसरी सदी तक भारत का इतिहास, ठीक है। तो ये आपको तीसरी सदी तक का इतिहास पढ़ना है। SYLLABUS पे देखते हैं, एक नजर लगाते हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें आपकी टोटल चार यूनिट, सॉरी आपकी आठ यूनिट्स टोटल होने वाली है, जिसमें आप एंशिएंट इंडिया के बारे में पढ़ोगे, प्राचीन भारत के बारे में, जिसमें हड़प्पा सभ्यता और आपका लगभग मतलब सब कुछ जो आपने कुछ कुछ ट्वेल्थ में भी पढ़ा था वो भी आपका इसमें होगा। हड़प्पा सभ्यता होगी आपकी इसमें, ठीक है। और आपके जैन धर्म, बौद्ध धर्म, मौर्य काल वगैरह सब कुछ आप इसमें पढ़ने वाले हो। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग हिस्ट्री होने वाली है। और आपको बता दूं कि हमने अपने चैनल पे आपके लिए हिस्ट्री का पूरा कंप्लीट SYLLABUS बना रखा है, आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। आगे बढ़ते हैं और इंग्लिश में एक बार SYLLABUS देख लेते हैं क्या है हिस्ट्री का। तो इंटरप्रेटिंग, इंटरप्रेटिंग आपकी एंशिएंट इंडिया की, ठीक है, इंटरप्रिटेशन होगी इसमें पूरी, सर्वे ऑफ सोर्सेज और आपकी हड़प्पन जो आपकी सिविलाइजेशन है वो होगी, वैदिक कल्चर होगा और मौर्यन एम्पायर के बारे में आपको पढ़ाया जाएगा, पोस्ट मौर्यन जो है पूरा जो टाइम है वो आपको पढ़ाया जाएगा इसमें। और आप इस SYLLABUS एक बार ही आप अच्छे से देख सकते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, चाहे आप वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। तो ये आपका SYLLABUS रहने वाला है हिस्ट्री के अंदर, ठीक है। और आप देख सकते हैं हिंदी का जो SYLLABUS है ये भी आप पॉज करके और इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और ये आपका एकदम यही एकदम सही SYLLABUS है, कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी। यही आपको कॉलेज जब ओपन होंगे अभी तो आपको यही पढ़ाया जाएगा। और हिस्ट्री के अंदर जो बुक बताई जाती है वो है R S Sharma, Ramsharan Sharma, ancient India, ठीक है। हिंदी मीडियम में भी ये अवेलेबल होती है, ठीक है, आर एस शर्मा प्राचीन भारत। और जो दूसरी बुक है वो है उपेंद्र सिंह राइटर हैं, और इनकी जो बुक का नाम है वो है a history of ancient India and early medieval India. तो ये दो BOOKS हैं जो कि काफ़ी फेमस हैं हिस्ट्री के लिए BA PROGRAMME के अंदर, तो ये आपको काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली हैं। तो आप इन दोनों में से कोई भी आप खरीद सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं।
जो आपका अगला सब्जेक्ट है AECC, मैंने आपको बताया था AECC के अंदर दो सब्जेक्ट होते हैं, ईवीएस और दूसरा होता है इंग्लिश। तो आपको मर, आपकी मर्जी होती है कि आप पहले सेमेस्टर में अगर आप जाते ही ईवीएस लेते हो तो सेकंड सेमेस्टर में जब आप जाओगे तो आपको AECC के अंदर इंग्लिश मिलेगी। तो ईवीएस में जो सब्जेक्ट का नाम होगा वो होगा एनवायरमेंटल स्टडीज, जिसको हिंदी में हम कहेंगे पर्यावरण अध्ययन। और पर्यावरण अध्ययन के अंदर जो हमारा SYLLABUS है वो ये है कि पर्यावरण अध्ययन का परिचय, पारितंत्र, प्राकृतिक संसाधन, जैव विविधता, पर्यावरण प्रदूषण, नाभिकीय खतरे, ठोस अपशिष्ट और प्रदूषण, वैश्विक पर्यावरण मुद्दे, मानव जनसंख्या, पर्यावरण पर उसका प्रभाव, ये आपका SYLLABUS रहने वाला है हिंदी में। और इंग्लिश में अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो introduction to environmental studies, ecosystems आपकी दूसरी यूनिट है। तीसरी यूनिट के अंदर नेचुरल रिसोर्सेज आप देख सकते हो, इसमें आप मिनरल्स वगैरह के बारे में पढ़ने वाले हैं। और चौथी जो आपकी यूनिट है इसमें बायोडाइवर्सिटी एंड जो आपकी कन्वर्जेशन सॉरी कंजर्वेशन। और आगे बढ़ते हैं, पांचवी यूनिट के अंदर आपको एनवायरमेंटल पोल्यूशन के बारे में पढ़ाया जाएगा, जिसमें एयर पोल्यूशन, वाटर पोल्यूशन सब कुछ होने वाला है। और छठी यूनिट जो है आपकी वो है global environmental issues and policies. और आगे बढ़ेंगे, सातवीं जो यूनिट होगी आपकी वो होगी human communities and the environment. तो आप इस SYLLABUS को स्क्रीनशॉट के रूप में अपने पास रख सकते हैं और वैसे आपको कॉलेज की तरफ से भी बाद में मिल जाएगा। अभी आपको ये मैं प्रोवाइड करवा रहा हूँ ताकि आप अपनी पढ़ाई को एक बार ही देख सकें कि आगे जाके आपको क्या पढ़ना होगा और जिससे आपको आसानी हो और आप पूरी तरीके से तैयार रहें। क्योंकि मैं जिस टाइम पे कॉलेज में आया था लास्ट ईयर, तो मुझे यूट्यूब पे कोई ऐसी जगह नहीं मिली थी जहां BA PROGRAMME का A to Z syllabus with book writers के नाम से मुझे पता चल पाता। मैंने बहुत ज़्यादा मतलब शुरू के जो दिन थे वो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल्स में गुजारे, क्योंकि जो राइटर नेम होते हैं इतनी जल्दी नहीं पता चल पाते और बहुत प्रॉब्लम्स आते हैं स्टूडेंट्स को। और आपके लिए हमने पूरा SYLLABUS एकदम कंपाइल करके आपके सामने रखा है जिससे आपको कोई भी दिक्कत ना हो। तो ये आपका SYLLABUS होने वाला है ईवीएस का, आप देख सकते हो। और इसके लिए जो ईवीएस के लिए जो बुक जो बताई जाती है, जो हमें पढ़ाई गई थी, उसमें से उसमें से मतलब एक थी इराक बड़ूचा और एक थी कौशिक एंड कौशिक, ठीक है। तो ये जो थी वो बुक थी ईवीएस के लिए हमें जो बताई गई थी। और भी इसके अलावा जब आप बुक शॉप पे जाओगे तो आपको अवेलेबल होंगी। मैं ये नहीं कहता कि ये दो ही बेस्ट हैं, इसके अलावा नहीं है। इन दो के अलावा भी ईवीएस की बहुत सारी BOOKS अवेलेबल हैं और आप वो भी ले सकते हो। आपको बुक शॉप पे जाना है, सिंपली आपको ये कहना है BA PROGRAMME FIRST SEM, या आप ये कह देना BA PROGRAMME FIRST YEAR EVS की मुझे बुक चाहिए, वो आपको अपने आप दे देगा बुक शॉप का जो ओनर होगा। तो समझ में आ गया आपको। आगे बढ़ते हैं। अब जो अगला सब्जेक्ट है वो है इंग्लिश AECC। मैंने आपको कहा था AECC के अंदर दो सब्जेक्ट होते हैं, ईवीएस और इंग्लिश। तो इंग्लिश की जो AECC का ये जो मतलब जो सब्जेक्ट होने वाला है इसका SYLLABUS देखेंगे। एक तो होगा इसमें आपका इंट्रोडक्शन जिसके अंदर होगा कम्युनिकेशन के बारे में बताया जाएगा, कितने टाइप से कम्युनिकेशन होती है, और लैंग्वेज ऑफ कम्युनिकेशन जिसके अंदर verbal and non verbal, spoken, written, personal communication, social communication, business communication, barriers and strategies, intrapersonal communication, interpersonal communication, group communication, और स्पीकिंग स्किल्स के अंदर आपको मोनोलॉग, डायलॉग, ग्रुप डिस्कशंस और effective communication, miscommunication, interview, public speech और रीडिंग एंड अंडरस्टैंडिंग और close reading, comprehension, summary, paraphrasing, analysis, interpretation, translation from Indian languages to India, sorry English and vice versa. और लिटरेरी नॉलेज आपको टेक्स्ट वगैरह के बारे में पढ़ाया जाएगा। राइटिंग स्किल्स में आपको documenting, report writing, making notes, letter writing, ये सब आपका SYLLABUS होने वाला है। आपका जो है ये बुक है, जो बुक का नाम होगा वो आपको बता देता हूँ। इंग्लिश AECC का SYLLABUS आपको मैंने बता दिया है। जो बुक का नाम है वो है, मतलब जो राइटर का नाम आपको बता देता हूँ, प्रेरणा मल्होत्रा। इनकी इंग्लिश कम्युनिकेशन की जो बुक होगी आप उसको ले सकते हैं, काफ़ी अच्छी बुक है और मैंने खुद पढ़ा है इससे। और भी BOOKS अवेलेबल होंगी, आप जाके बुक शॉप पे कह सकते हो कि मुझे English AECC BA program first year की बुक चाहिए और आपको वो AECC की बुक आपको मिल जाएगी वहाँ से। SYLLABUS आपको पता चल गया दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अगला सब्जेक्ट है हिंदी ए MIL। मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि जो MIL सब्जेक्ट है हिंदी ए, इसको मतलब जो हिंदी है उसको हिंदी ए बी सी तीन भागों में बांटा गया है। तो मैं आपको इस वीडियो में हिंदी ए के बारे में बताऊंगा। अगर बी और सी के भी स्टूडेंट्स हैं आगे चल के, या मतलब बी सी कैटेगरी के भी स्टूडेंट्स हैं, तो उनके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। ज़्यादातर के पास जो है हिंदी ए होती है, इसलिए मैं आपको हिंदी ए का SYLLABUS बताने वाला हूँ। तो जो सब्जेक्ट का नाम होगा हिंदी सब्जेक्ट का, वो होगा आधुनिक भारतीय भाषा, हिंदी भाषा और साहित्य। ठीक है, ये आपका जो है सब्जेक्ट का नाम होगा। SYLLABUS देख लीजिए, SYLLABUS में आपको जो है पहली यूनिट के अंदर आधुनिक भारतीय भाषाओं का उद्भव और विकास के बारे में पढ़ाया जाएगा। और मैं आपको बता दूं EVS के अंदर पूरा SYLLABUS मैंने आ, मतलब जो हमारी टीम ने मिलकर आपके लिए पूरा SYLLABUS बना रखा है EVS का, सारे नोट्स आपको प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे EVS के, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और हिंदी जो आपका MIL सब्जेक्ट है जिसका SYLLABUS मैं आपको बता रहा हूँ, ये आपको मैं खुद पढ़ाने वाला हूँ और आपको बहुत अच्छे तरीके से आपको पेपर की प्रिपरेशन मैं करवा दूंगा। हिंदी आपको काफ़ी अच्छे से पढ़ा दी जाएगी और पॉलिटिकल साइंस भी हमारे ही चैनल पर आपको पढ़ाई जाएगी, बस आपको हमारे चैनल को प्यार देना है। और अगला जो आपका टॉपिक है वो है हिंदी भाषा का परिचय एवं विकास, राष्ट्रभाषा, राजभाषा और संपर्क भाषा के रूप में हिंदी, ये आप देख सकते हो। दूसरी यूनिट के अंदर आपको हिंदी साहित्य का इतिहास, जिसमें आदिकाल, मध्यकाल, इसका मतलब इसके बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आपको लेनी होगी, सामान्य परिचय, ये मैं आपको पढ़ा दूंगा। हिंदी साहित्य का इतिहास आधुनिक काल के बारे में जो आपको बताना होगा और इसका भी सामान्य परिचय, ये सारे नोट्स मैं आपको खुद पढ़ा के मतलब बता दूंगा, आपको कोई दिक्कत की बात नहीं है। और जो कविताओं के अंदर आपको आप देखोगे काव्य खंड के अंदर कबीर के बारे में आपको पढ़ना होगा, भूषण जो कवि हैं इनकी कविताएं पढ़नी है, बिहारी जो कवि हैं इनकी कविताएं पढ़नी है, और आधुनिक कविताओं के अंदर आपको जयशंकर प्रसाद की कविता पढ़नी है, हिमाद्री तुंग श्रृंग सी।
और नागार्जुन की जो कविता है बादल को घिरते देखा है, ये आपको पढ़ना है। रघुवीर सहाय की कविता है कला क्या है, ये आपको पढ़ना है। तो हिंदी के लिए भी आप जाके बुक शॉप पे आप कह सकते हो, हिंदी के लिए बहुत सारी राइटर्स की बुक अवेलेबल है और आप बुक शॉप पे जाके कह सकते हो कि मुझे BA programme first year Hindi A की बुक चाहिए, ठीक है। तो आपको वो बुक जो भी मिलेगी वो लगभग ठीक ही होती है और आप उसको ले सकते हो। आगे बढ़ते हैं, अगला सब्जेक्ट है इंग्लिश एमआईएल। तो मैंने आपको कहा था एमआईएल के अंदर आप मॉडर्न इंडियन लैंग्वेजेस में चाहे हिंदी लो चाहे इंग्लिश लो, और भी बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं, तमिल, तेलुगु, तो जो भी आपको अच्छी लगती है आप वो एमआईएल में सब्जेक्ट ले सकते हो। तो इंग्लिश एमआईएल के अंदर जो SYLLABUS है और जो पेपर का नाम है आपको बताता हूँ, सब्जेक्ट का नाम है इंग्लिश लैंग्वेज थ्रू लिटरेचर, ये आपका सब्जेक्ट का नाम रहने वाला है। और जो आपका SYLLABUS है वो मैं आपको बताता हूँ, तो आपको ध्यान से देखना है। जो यूनिट वन में आपको पढ़ना है अंडरस्टैंडिंग एवरीडे टेक्स्ट, ठीक है, ये आपका मतलब जो SYLLABUS है इसमें आपको डेली के जो टेक्स्ट होते हैं उसके बारे में आपको थोड़ा-थोड़ा पढ़ाया जाएगा, ठीक है, किस तरीके से उसको पढ़ना है ताकि आपकी स्किल्स और बढ़ें। और आगे देखते हैं अंडरस्टैंडिंग ड्रामा, ड्रामा के बारे में आपको बताया जाएगा, जो नाटक होता है उसके बारे में आपको मतलब जो कैरेक्टर्स होते हैं, जो स्क्रिप्ट होती है, मतलब पूरा आपको अच्छे से समझाया जाएगा इसमें। तीसरा जो यून-, जो मतलब आपकी तीसरी यूनिट का जो टॉपिक है वो है अंडरस्टैंडिंग पोइट्री। पोइट्री के बारे में आपको अच्छे से पढ़ाया जाएगा, जो राइम होती है, राइमिंग स्कीम, और मतलब जितना भी आपको पोइट्री के बारे में होता है एक अच्छे तरीके से आपको डेप्थ नॉलेज आपको दी जाएगी। और चौथा जो आपका टॉपिक है यूनिट का वो है अंडरस्टैंडिंग फिक्शन। फिक्शन के बारे में आपको काफ़ी अच्छे तरीके से बताया जाएगा, ठीक है, एक स्टो-, जो शॉर्ट स्टोरीज होती हैं उन सब के बारे में और काफ़ी अच्छे तरीके से आपको पढ़ाया जाएगा फिक्शन के बारे में। पांचवी यूनिट है आपकी क्रिएटिंग योर ओन वॉइस, और इसके अंदर भी आपको काफ़ी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। तो ये आपका मतलब रहने वाला है इंग्लिश एमआईएल का SYLLABUS, आपको मैंने बता दिया है। पांच यूनिट होंगी आपकी इंग्लिश एमआईएल में और चार यूनिट आपकी हिंदी एमआईएल के अंदर है। और इंग्लिश AECC के बारे में आपको बता दिया है, EVS का पूरा SYLLABUS हो गया है। तो ये जो बेसिकली वीडियो थी वो history plus pol science combination था जिसके पास, उसको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। और भी सब्जेक्ट के SYLLABUS आपको जल्दी जल्दी बताऊंगा। ज़्यादातर बच्चों के पास हिस्ट्री प्लस पोल साइंस का जो है, जो ये कोर्स रहता है कॉम्बिनेशन में, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो अब आपको अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है और जल्दी ही और भी जो कोर्सेज़ हैं पोल साइंस ऑनर्स और भी जो कोर्सेज़ हैं उनकी वीडियोस आने वाली है SYLLABUS और बुक नेम्स के साथ में। आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना है, बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और कमेंट बॉक्स में आपको बताना है अगर कोई भी अगर आपका डाउट है वीडियो से रिलेटेड, आप अपने डाउट्स यहाँ पर बता सकते हैं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर कर देना है। तो जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।